कहे श्री इंद्रावती सुंदर बाई चरने, सेवा पीयू की प्यार अति घने, और कछु नाइन सेवा समान, जो दिल सनकुल करे पहचान, जो दिल सनकुल करे पहचान।
जो दिल संकुल करे पहचान।
जाटी प्रबोध कातनी को दृष्टांत। भट परो तिन नींद को, जिन सुहागनिया दैया भुलाए। Pranam Ji सुंदर साथ जी। अभी अभी हमने इस प्रकरण का गायन सुना कि आइयां कातन वालियां मिनो मिने रब्द कर, किनु किन मिही कातियां साचा स्नेह धर। ये प्रकरण की पहली चौपाई नहीं है। प्रकाश हिंदुस्तानी के 25वें प्रकरण की 6 नंबर की चौपाई है, छठी चौपाई। पहली चौपाई शुरू होने से पहले शीर्षक दिया गया है, टॉपिक दिया है कि जाटी प्रबोध कातनी को दृष्टांत। कातनी को दृष्टांत का तात्पर्य क्या है कि आज से लगभग 50-60 वर्ष पहले भी सब लोग, क्योंकि आज की तरह गारमेंट फैक्ट्री वगैरह नहीं हुआ करती थी, तो सूत काता करते थे और चरखे से उसको काता जाता था। और जहां बात सूत की आती है, सूत काटने की, तो सूत की अलग-अलग वैरायटीज होती है। कोई बिल्कुल बारीक सूत होता है, पतला धागा, बहुत पतला फाइबर कह सकते हैं। और कुछ सूत ऐसे होते हैं जो बहुत मोटे-मोटे होते हैं कि जैसे कोई नौसिखिया व्यक्ति सीख रहा हो और मोटा-मोटा धागा उसमें से निकल रहा हो, और कोई मोटे और पतले के बीच का मझला होता है। तो अलग-अलग क्वालिटी की सूत होती है। उनमें से जो सबसे बारीक सूत माना जाता है उसको सबसे अच्छा कहा जाता है। सबसे बारीक सूत को सबसे अच्छा कहा जाता है कि इसने बहुत मेहनत से, परिश्रम से, लगन के साथ किया है। और मोटे वाला सूत मतलब ये कि काम चलाने के लिए कि चलो काट दिया, जैसे होता है ना राजा का काम, सरकारी मजदूर, सरकारी मजदूर कैसे काम करते हैं? सुबह सूर्योदय होने के बाद आराम से 9 बजे के बाद पहुंचते हैं और उसके बाद समय देखते हैं, 5 बजे का समय है तो 15 मिनट पहले से अब जाने की तैयारी, हाथ पैर धोकर के तैयार होते हैं कि जैसे ही 5 बज गया हम निकल के चले जाएंगे। तो उसको कहते हैं फॉर्मेलिटी, औपचारिकता। तो विशेष रूप से यहाँ वैसे दो तरह के सूत की बात की गई है, एक बिल्कुल बारीक और एक मोटा। अब इस प्रकरण में उस सूत काटने के दृष्टांत से बताया गया है कि ब्रह्म सृष्टियां इस जागनी के ब्रह्मांड में सूत काटने के लिए आई हैं। किस चीज का सूत? प्रेम और सेवा का। उससे पहले ऊपर चौपाई आई कि सेवा पीयू की प्यार अति घने, तो प्रेम से सेवा करके सूत काटना है। अब यह क्वालिटी कैसे डिसाइड होगी कि कौन से वाले सूत को बारीक कहा जाएगा? तो जिसने अत्यंत प्रेम पूर्वक ध्यान से श्रद्धा समर्पण विश्वास के साथ में सेवा की है उसके सूत को बारीक माना जाएगा। और जिसने कि चलो अब आ गए हैं तो कर लेते हैं, यहां तक पहुंच ही गए हैं, तारतम्य ज्ञान चलो मिल ही गया है, अब दूसरा कुछ कर नहीं सकते तो कम से कम इतना कर लेते हैं। एक होता है कि हमें करना है और एक है कि चलो कर लेंगे, दो भावना हो गई। तो जो दूसरी भावना है वो मोटी प्रकार की सूत है, और जो समझ करके सेवा पीयू की प्यार अति घने अथवा प्रेम सेवाएं पामसो पार, तो ये प्रेम सेवा वाली जो सूत है वो बारीक सूत है। अब इस जागनी के ब्रह्मांड में जो सुंदर साथ सूत काटने के लिए आए हैं उनकी अलग-अलग अवस्था है, जिसमें श्री इंद्रावती जी ने आगे कहना शुरू किया कि कहते हैं तुमको नींद उड़ावने मैं देऊं एक दृष्टांत। आप सुंदर साथ की नींद को समाप्त करने के लिए मैं एक दृष्टांत दे रहा हूं, एक उदाहरण, एग्जाम्पल दे रहा हूं, और उस उदाहरण को देख करके तुम समझना कि तुम उनमें से कौन से वाली हो। सूत काटने वाली अलग-अलग कैटेगरी की ब्रह्म सृष्टियां हैं, उनमें से तुम कौन से कैटेगरी की हो, तुम कौन से विभाग की हो, ऐसा समझना ये इंद्रावती जी हम सब के लिए कह रहे हैं। और कहा कि आइयां कातन वालियां मिनो मिने रब्द कर, कि आपस में रब्द करने का मतलब प्रेम संवाद करके कि हम जाएंगे तो अच्छा सूत काटेंगी, अच्छी क्वालिटी का सूत काटेंगी, ऐसा कह करके आए। लेकिन आने के बाद क्या किया, कहते हैं किन्हू कात्या बारीक किन रुई थे न करी पुनी।
एक, एक कोई ब्रह्म सृष्टि तो ऐसी हुई जिसने बहुत बारीक सूत काता और किसी ने रुई में से पूनी भी नहीं बनाया। रुई के ढेर में से अलग अलग गोल बनाना होता है, धेला बनाना होता है, उसको पूनी कहा जाता है। तो किसी ने तो रुई भी हाथ में नहीं लिया। और कहते हैं आइया कातन वालियां मीनो मीने रब्द कर, किन किन मीही कातियां साचा स्नेह धर। स्नेह मतलब प्रेम, स्नेह। राज्य के प्रति हृदय में प्रेम लेकर के किसी ने तो बहुत ही बारीक सूत काता, लेकिन हम में से ही कई सुंदर साथ ऐसे भी थे या अभी भी वैसे हैं जिनकी अवस्था आगे बता रहे हैं कि कोई बड़ाई ले बैठियां, सूत काटना था, लेकिन कोई तो बड़ी बन करके बैठ गए कि हम तो बड़े हैं। बड़े कैसे? आत्मिक भाव से तो सब एक है ना। आत्म सहुनी एकज दिसे जुजवीते दिसे देह। आत्मभाव से कोई बड़ा छोटा नहीं है, लेकिन इस संसार में आने के बाद कोई बड़ा बन गया, अपने आप को बड़ा कहने लगा कि मैं तो महाराज हूं, मैं गादीपति हूं, मैं जगत गुरु हूं, मैं प्रवक्ता हूं, प्रचारक हूं, अथवा मैं इतना अमीर व्यक्ति हूं, मैं करोड़पति हूं, अरबपति हूं। इस तरह का भाव लेकर के बैठने वाले कुछ थे। और कहते हैं कोई बड़ाई ले बैठिया सो गैया आपको भूल। वो बड़ाई लेकर के बैठे तो कैसे बैठे? क्योंकि उन्होंने अपने आप को भुला दिया। यदि अपने वास्तविक स्वरूप को, आत्मिक स्वरूप की पहचान होती तो बड़ाई लेकर के बैठने का कोई सवाल ही नहीं था। सोचिए कि ब्रह्मात्माओं में सुंदर साथ में कई ऐसे सुंदर साथ थे जो वाकई में हमसे आर्थिक रूप से भी बहुत अमीर थे और दिल भी उनका अमीर था। जैसे उदाहरण के लिए राजा राम और झांझन भाई का ही उदाहरण ले लें। मेरता में जब श्री जी पहुंचे तब से लेकर के पन्ना जी पहुंचने के बाद भी तीन वर्ष तक, कुल लगभग ग्यारह या बारह वर्ष होते हैं मेरता से लेकर के पन्ना के तीन वर्ष तक। इतने वर्षों तक उन सुंदर साथ ने पांच हजार सुंदर साथ की सेवा की। पांच हजार सुंदर साथ के लिए ओढ़ने का कंबल भेजते थे वो। वितक की चौपाई कहती है कि खर्ची पाती इनकी पहुंचत लड़ाई मिने, पतली कमरी ओढ़न की आवत थी उत्से। लड़ाई में मतलब श्री जी ब्रह्म सृष्टियों को जागृत करने के लिए अज्ञानता रूपी माया से युद्ध करने के लिए निकले हैं। तो अलग अलग जगह पे कभी चिट्ठी भेजनी पड़ती, क्योंकि आजकल की तरह व्हाट्सएप की सुविधा नहीं थी, एंड्रॉयड फ़ोन की सुविधा नहीं थी, तो संदेश चिट्ठी के माध्यम से पहुंचाना पड़ता था। तो चिट्ठी लिखने के लिए कागज की सुविधा, आज तो आप किसी भी स्टेशनरी में गए, सौ रुपये दिया पाँच सौ पेज आपको मिल जाते हैं। पहले ऐसी सुविधा नहीं थी, कागज बहुत रेयर मिलता था, दुर्लभ। तो कागज, शाही, कलम, दवात, इन सब की व्यवस्था करनी। फिर पांच हजार के लगभग, क्योंकि पन्ना पहुंचते पहुंचते पांच हजार हुई थी, पहले कुछ कम रहे होंगे लेकिन फिर भी तीन हजार के आसपास तो रहे ही होंगे। एवरेज आप तीन हजार का भी मान ले तो तीन हजार लोगों के लिए कंबल इत्यादि की व्यवस्था करना। यहाँ एक दिन का प्रोग्राम हो या तीन दिन का प्रोग्राम हो, हजार लोगों के लिए व्यवस्था करनी पड़े तो कितना खर्च होता है? होता है ना। एक व्यक्ति उतना लोड लेना नहीं चाहेगा, लेकिन उन्होंने तो लगभग बारह वर्षों तक अकेले दम पर सुंदर साथ की सेवा की, लेकिन फिर भी उनके मन में कभी अहंकार नहीं आया। अंतिम समय में जब श्री जी पन्ना जी पहुंचे, पन्ना जी पहुंचने के बाद छत्रसाल जी को विनम्रता पूर्वक चिट्ठी लिखते हैं कि मोमिन लिखे मोमिन को कहो तो आवे। तो उन्होंने कभी अधिकार नहीं दिखाया कि मैंने सेवा की तो मुझे पूछने की क्या जरूरत है। तो वो विनम्रता थी उनके अंदर। आज यदि हम कुछ करते हैं सेवा तो हमारे मन में कहीं ना कहीं अहंकार का एक बीजारोपण होता है। यदि हम उस अहंकार को छोड़ देते हैं तब हमारे लिए नहीं कहा जाएगा कि कोई बड़ाई ले बैठ गया, लेकिन यदि हमने थोड़ा सा भी किया और उसका अहंकार लिया तो क्या होगा? राज्य कहते हैं वाणी में कि दुनिया में बहुत प्रकार के विकार हैं, माया के कई हथियार हैं, लेकिन सभी हथियारों में बड़ाई, अहंकार सबसे बड़ा हथियार है। क्या कहते हैं? जेती बुजुर्गी बीच दुनी के सो सब कुफर हथियार, कुफर में कुफर बुजुर्गी काम क्रोध अहंकार। बहुत सारे विकार, काम क्रोध लोभ मोह इत्यादि के बीच में भी सबसे बड़ी जो सबसे बड़ा विकार है यदि कोई, तो वो है अहंकार अथवा बुजुर्गी, शोभा लेने की प्रवृत्ति। जब जब हमारे हृदय में ये प्रवृत्ति आती है कि हमें शोभा मिलनी चाहिए, हमारा नाम अनाउंस होना चाहिए, हमें लोग पहचाने जाने, तो जागने का कार्य नहीं हो सकता। जैसे बीतक में चालीस कारखानों की सेवा आती है, हमने पढ़ी है, तो क्या चालीस ही लोग सेवा करते होंगे? छत्तीस कारखाने, क्या छत्तीस ही लोग सेवा करते होंगे? नहीं। बीतक में कहा गया पांच हजार की जमात थी, लेकिन पांच सौ लोगों का भी नाम नहीं होगा कुल मिलाकर के लगभग, लेकिन फिर भी उन्होंने सेवा की। आज हम क्या करते हैं कि जैसे एक महल होता है, महल में एक पत्थर लगता है नींव में, ईंट लगती है नींव में, फर्श में, फाउंडेशन में, और एक पत्थर लगता है कंगूरा में। कंगूरा मतलब बाहर की डिजाइन में। डिजाइन के पत्थर को हर कोई देखता है, नींव के पत्थर को कौन देखता है? कोई नहीं देखता। हम चाहते कि हम कंगूरे का पत्थर बने, कि हमें सब लोग देखें। नींव का पत्थर को, कोई नहीं बनना चाहता, लेकिन पूरी की पूरी बिल्डिंग किस पर टिकी होती है? नींव के पत्थर के ऊपर। कंगूरे में पत्थर लगे ना लगे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर नींव में ना लगा हो तो, तो हमें भी चाहिए कि जागनी के अभियान में चाहे हमारा नाम आए ना आए, चाहे हमारी प्रतिष्ठा समाज में हो या ना हो, हमें देखने वाला कौन है? राज जी। दुनिया में कहा जाता है कि जो जैसा करता है उसको वैसा फल मिलता है, है ना। साइंटिफिक थियरी कहा जाता है every action has its and equal reaction, कि जैसा, जैसी क्रिया होती है वैसी प्रतिक्रिया होती है। आप सेवा करेंगे तो सेवा का फल मिलेगा, ये डेफिनेट है, लेकिन फल कैसा चाहिए वो आपके हाथ में है। यदि आपको लगता है कि मैं ये धन दे रहा हूं तो मेरे बदले इज्जत होनी चाहिए, तो माइक से अनाउंस होगा, क्योंकि आप उसी तरह से प्रोसेस आपका वैसे ही होगा, आपकी थिंकिंग प्रोसेस और आपकी वर्किंग प्रोसेस वैसी होगी। आप जा करके सीधे एंकर को दे देंगे और कहेंगे कि ये मेरे नाम से दे देना। और कई सुंदर साथ ऐसे होते जो आकर के कहते हैं कि सुंदर साथ जी ये हम इतनी सेवा करना चाहते हैं, लेकिन एक शर्त है कि हमारा नाम बाहर नहीं आना चाहिए। क्यों? आप दुनिया के सामने इज्जत चाहेंगे वो मिलेगी, आप राज्य के का प्रेम चाहेंगे तो राज्य का प्रेम मिलेगा। अगर आप चाहें कि प्रेम भी मिले और इज्जत भी मिले, दोनों एक साथ नहीं हो सकती। हाँ, यदि आप निस्वार्थ भाव से अपने नाम की कामना न करते हुए सेवा करेंगे तो नाम ऑटोमेटिक उसमें मिल जाएगा, लेकिन नाम की कामना करेंगे तो उसमें प्रेम नहीं मिलेगा। वाणी कहती है अर्श लो या दुनिया दो पाइए ना एक ठौर, या तो आप परमधाम चाहें या दुनिया चाहे, दोनों एक साथ नहीं मिल सकती। हाँ, यदि आप परमधाम की इच्छा करेंगे, परमधाम के सुखों की इच्छा करेंगे, तो माया अपने आप पीछे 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 आपके घूमेगी। इसलिए हमें सबसे पहले तो अपनी यहाँ के अहम को, यहाँ की बुजुर्गी शोभा लेने की प्रवृत्ति को छोड़ना होगा, क्योंकि जहां शोभा लेने की प्रवृत्ति होती है वहां आपने कई बार देखा होगा कि छोटे सामान्य सुंदर साथ की तो बात ही छोड़ दीजिए, जो मंच पर बैठ करके हम चर्चा करते हैं यदि हमारे बीच भी ये हो कि हमारा नाम नाम अनाउंस होना चाहिए, हमें माइक से बोलने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिलना चाहिए, इससे क्या होता है? एक उदाहरण के लिए कि आप में से अधिकांश लोग गुजराती भाषा समझ, यहाँ तो आप हिंदी समझ लेते, मैं सिर्फ उदाहरण दे रहा हूं। तो आप यदि गुजराती भाषा अधिक समझने वाले हैं, हमारे बीच में आचार्य सूर्य प्रताप जी हैं, आसपास में यहाँ सूर्य प्रताप जी हैं, अब उनको गुजराती भाषा में बोलनी आती है, लेकिन मैं ये कहूं कि मैं आया हूं तो मुझे चर्चा करनी ही चाहिए, मुझे माइक मिलनी ही चाहिए, और मैं सूर्य प्रताप जी की बारी काट दूं तो jagni होगी इस तरह से। यहां आवश्यकता की इस भाषा की है, यहां ये जरूरी नहीं है। और ये मैं हर जगह की बात कर रहा हूं, जहां जैसी परिस्थिति हो, जहां जैसी अवस्था हो, वहां वैसे व्यक्ति को बोलना चाहिए। सिर्फ लोग मुझे जाने, लोग मुझे पहचाने, इस भाव से हमें किसी भी तरह की हठ नहीं करनी चाहिए, जिद नहीं करनी चाहिए। अन्यथा क्या होगा कि जब बड़े ही लोग आपस में विवाद करेंगे तो क्या होगा, छोटे लोगों का क्या होगा? जो समाज का पथ प्रदर्शन करने वाले हैं, समाज को रास्ता दिखाने वाले हैं, हम ही यदि बुजुर्गी लेकर के बैठे तो समाज को रास्ता कौन दिखाएगा? इसलिए चाहे वो ज्ञानी सुंदर साथ हो, ज्ञानी कहलाने वाले, चाहे वो सामान्य सुंदर साथ हो जिनके पास ज्ञान कम है लेकिन सेवा कर सकते हैं, दोनों सुंदर <coughs> सुंदर साथ को अपने अपने स्तर में बड़ाई न लेकर के, मान प्रतिष्ठा की इच्छा न रखते हुए jagni की प्रेम सेवा की राह पर आगे बढ़ना चाहिए। वाणी कहती है मार प्रतिष्ठा पैजारो, पैजारो कहते हैं जूते को, कहते हैं कि अपनी प्रतिष्ठा को, अहंकार की भूख को जूते से मारो। इसलिए बड़ाई लेकर के नहीं बैठना है, नहीं तो क्या होगा, कहते हैं कोई बड़ाई ले बैठियां सो गैया आपको भूल, उठिया अंग पछताए के। यदि कोई अहंकार लेकर के अपने आप को संसार में बड़ा मान करके वैसा आचरण करता है तो परमधाम में ऐसी ब्रह्म सृष्टि कैसे उठेगी? पश्चाताप करते हुए कि हमें मौका मिला था सूत काटने का, लेकिन जब मौका मिला तब हमने नहीं काटा, हमने सोचा कि ये छोटा काम है, कैसे करें। सेवा के संदर्भ में कि हम इतने बड़े हैं, इतने बड़े पद पर हैं, दुनिया के लोग हमको पूछते हैं, हमें पूजते हैं, तो हम ऐसा काम कैसे करें, सेवा कैसे करें। जबकि बीतक में हमें वो रहनी अपना करके दिखाई। महाराजा छत्रसाल जी के विषय में हम पढ़ते हैं ना, पहले प्रहर से लेकर के सातवें प्रहर तक, सातवां प्रहर समाप्त होता है रात के तीन बजे, सुबह के छह बजे से लेकर के रात के तीन बजे तक हर प्रहर में वो किसी न किसी सेवा में हाजिर हाजिर होते हैं, जबकि वो बुंदेलखंड के राजा थे।
दो सौ बावन लड़ाइयां लड़ी थी, जिनमें से बावन बड़ी लड़ाइयां थी और सभी के सभी जीते थे उन्होंने। उनके विषय में कहा जाता था कि इत यमुना उत नर्मदा, इत चंबल उत टॉस, छत्रसाल सो लड़न की रही ना काहू होश। श्री जी की कृपा से पन्ना की धरती हीरा उगलने लगी थी। अगर वो चाहते तो दो चार नौकर रखवा देते, क्या कमी थी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। चाहे वो जूठा बर्तन उठाने की सेवा हो, चाहे कोई सेवा हो। आपने देखा होगा देवकरण जी कौन थे? छत्रसाल जी के भतीजे कहते हैं ना, चाचा तो बलदीवान थे ना। तो वो पन्ना जी में झाड़ू लगाने की सेवा करते थे। महाराजा के भतीजे हैं और पन्ना जी में गुम्मट बंगला में झाड़ू लगाने की सेवा करते थे। अगर जिस दिन हमारे अंदर वो विनम्रता आएगी उस दिन हमें पश्चाताप करना नहीं पड़ेगा। अब मैं इसी प्रसंग को आगे बढ़ाता हूं। कहते हैं एक सूत देखे और के उम्र सब गई। मैं बीच की कुछ चौपाइयां नहीं ले रहा हूं प्रसंग के हिसाब से, कि एक सूत देखे और के उम्र सब गई, फेरा देवे रूपवंतियां कबू पुनी हाथ न ले। रूपवंतियां मतलब ब्रह्म सृष्टियों के लिए कहा गया है कि दूसरे का सूत देखते देखते कभी उसने खुद सूत काटने के लिए रुई भी हाथ में नहीं लिया। इसका मतलब क्या है कि हम क्या देख रहे हैं कि फलाने सुंदर साथ कितनी सेवा करते हैं, दिन रात लगे रहते हैं। फलाने महाराज जी दिन भर सा, साहित्य लिखते हैं, सुंदर साथ के लिए इतनी व्यवस्था करते हैं। हमने सरकार श्री को देखा होगा, मुझे तो ये सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ प्रत्यक्ष रूप से देखने का, लेकिन आप में से बहुत सारे सुंदर साथ ने सरकार को देखा होगा, तो आपको क्या लगा होगा कि सरकार श्री कितनी सेवा करते हैं, डायलिसिस पर हैं। देखा है ना आप लोगों ने, डायलिसिस पर थे लेकिन सुंदर साथ की सेवा के लिए मंच पर आते थे। बोला जा नहीं सकता था फिर भी वो सुन, कि मेरा सुंदर साथ है, उनको जगाना मेरा कर्तव्य है, वो बैठे रहते थे, बोलते रहते थे सुंदर साथ की अब जगेगा तब जगेगा। तो हम उनकी प्रशंसा भी करते थे, उनको देखते थे कि इतनी सेवा कर रहे हैं। इसी तरह से क्या कह रहे हैं कि दूसरे को सूत काटता हुआ देख करके हम अपने, हमने अपनी पूरा जीवन बिता दिया कि ये इतनी सेवा कर रहे हैं, ये महाराज इतनी सेवा कर रहे हैं, ये सुंदर साथ इतनी सेवा कर रहे हैं, लेकिन हमने कुछ नहीं किया। हम सिर्फ तारीफ करते रहे, हमें अच्छा लगता रहा, लेकिन हमने कुछ किया नहीं। और कहते हैं कि ऐसे सुंदर साथ जो जिन्होंने कभी पुनी हाथ में नहीं लिए, उनको दोबारा फेरे में आना पड़ेगा।
फेरे में आने का मतलब उनकी आत्मा को दूसरे जीव वाला तन धारण करना पड़ेगा। जैसे बिहारी जी के अंदर रतनबाई की वासना थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, पहली बात खुद भी सूत नहीं ली और उन्होंने क्या किया, वाणी कहती ना, एक तकला बहाने ताव में फोकट फेरा खाए। तकला मतलब जिस मशीन में, जिस यंत्र में सूत काटा जाता है उसको कहा गया है तकला। चरखा समझ लीजिए कि ताव में आकर के, क्रोध में, अहंकार में आकर के वो दूसरे का चरखा भी तोड़ देती है। इंद्रावती जी जिस चरखे से सूत काट रही हैं, बिहारी जी चाहते हैं कि वो टूट जाए। कभी वो सुंदर साथ को बहिष्कृत कर देते हैं, कभी नए अटपटे से बेढंग से नियम बना देते हैं कि हमारे तुम्हारे बिना कोई तारतम्य नहीं देगा, इस जाति के लोगों को तारतम्य नहीं देना है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है। कभी रूपाबाई राधाबाई को निकाल देते हैं, कभी धाराबाई को, कभी फूलबाई का बहिष्कार करने के लिए कहते हैं, कभी वो जो गरीब किसान था उनका बहिष्कार करते हैं। तो इस तरह से कभी खंबालिया के राजा के पास जाकर के शिकायत कर देते हैं। तो हर तरह से बिहारी जी दूसरे का तकला तोड़ देते हैं। आज भी हमारे सुंदर साथ में भी ऐसे दूसरे का तकला तोड़ने वालों की कमी नहीं है, दूसरे का ईमान डगमगाए ऐसा कर, कार्य करने वाले लोगों की कमी नहीं है। अब यहां एक प्रसंग आया है इस प्रकरण में कि कोई सुंदर साथ ऐसे हैं ब्रह्म सृष्टि कि वो किसी का तकला टूट जाता है तो वो बनाने के लिए, उनको समझाने के लिए चले जाते हैं, लेकिन सामने वाले को देख करके उनकी भी अवस्था ऐसी हो जाती है कि वो भी अपना तकला फेंक देते कि चलो मुझे भी नहीं काटना है। मतलब क्या इसका, मैं एक उदाहरण से बताता हूं, मैं नाम और जगह नहीं बताऊंगा। एक जगह थी सरसावा के आसपास ही, तो वहां पे एक माता ने नया नया तारतम्य लिया था। आज से लगभग 14-15 साल पहले की घटना है। तारतम्य ग्रहण किया, उसके बाद में अब विभिन्न इष्ट कुल देवता इत्यादि की पूजा छोड़ दी, राजश्यामा जी की पूजा शुरू किया, ध्यान करना शुरू किया। लेकिन क्या हो गया कि तारतम्य लेने के महीने भर के बाद में ही उनके घर में उनके बेटे का एक्सीडेंट हो गया। ये तो कोइंसिडेंस है, इसका तारतम्य से कोई सरोकार तो नहीं है। लेकिन किसी ने उनको क्या समझाया कि तुमने ना कुल अनेक देवी देवता की पूजा करना छोड़ दिया, इस वजह से ऐसा हो गया। तो उन्होंने क्या किया, वापस देवी देवताओं की पूजा करना शुरू कर दिया। मतलब इन्होंने अपना ईमान तोड़ा। एक माता ने सोचा कि हमने कितनी मेहनत से उनको जगाया था, जाते हैं वापस समझाने के लिए, उनको समझाने के लिए गई तो वो जो जिन्होंने ईमान छोड़ा उन माता की बात सुनते सुनते अब उनको भी लगा कि नहीं ये सही है, हम गलत है, क्योंकि हमारे साथ भी ऐसा हुआ है कोइंसिडेंस। जबकि रोग, शोक और भय से इस दुनिया में कोई मुक्ति नहीं दे सकता। हाँ, ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति, आत्मज्ञानी व्यक्ति उस रोग, शोक और भय की अवस्था में रहना कैसे, उसको मैनेज कैसे करना है वो सीखता है।
मृत्यु से कौन बचा है? कोई नहीं बचा है ना। इस दुनिया में भी जिन देवी देवताओं को लोग परमात्मा कह करके पूजते हैं, वो देवी देवता स्वयं भी काल से नहीं बचे हैं, है कि नहीं? क्या कहती है वाणी कि अमरपुर सिरदार कहिए काल ना छोड़ता है। अमरपुर कहते हैं स्वर्ग को, स्वर्ग के देवी देवता भी काल के बंधन में है। हाँ, सामान्य मनुष्य की आयु से उनकी आयु कई गुना अधिक है, लेकिन एक लिमिट तो है उनकी भी। एक परमात्मा है, स्वर्ग वैकुंठ और निराकार तक सभी काल के अधीन है। तो इस संसार में ऐसा कोई नहीं है जो काल से मुक्ति दे सके। हाँ, आत्मज्ञानी व्यक्ति, ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति वो इतना समझ सकता है कि मृत्यु अपरिहार्य है। जैसा गीता में कृष्ण जी कहते हैं ना कि तस्माद अपरिहार्यार्थे न त्वं शोचितुमर्हसि, तो उसका शोक नहीं करेगा। लेकिन गई समझाने और खुद भी माया में बह गई। तो इस संसार में ऐसा होता है कि पहली बात, सुंदर साथ बहुत मुश्किल से ईमान लाता है, विश्वास लाता है, और विश्वास लाने के बाद भी यदि कोई ऐसी अवस्था हो जाए तो उसका ईमान डामाडोल हो जाता है। और फिर कोई ऐसा होता है जो उसको समझाने जाता है तो उसकी बात सुन करके उल्टा। <coughs> तो ये जो सूत काटने का प्रकरण है वो हम सभी सुंदर साथ को इस तरह से समझा रहा है। इंद्रावती जी इस तरह से इस प्रकरण में समझा रही हैं कि हमें बारीक सूत काटना है, क्योंकि बैलेंस बनाना है ना। परमधाम में से हम जब इस कालमाया के ब्रह्मांड में आए तो परमधाम से समझ लीजिए कि आज तो चलिए रोमिंग का सिस्टम नहीं है, आज से कुछ समय पहले रोमिंग का सिस्टम था, है ना। आप स्टेट चेंज होता था आपका तो इनकमिंग कॉल भी नहीं लगती थी, इनकमिंग भी नहीं होती थी, आउटगोइंग तो छोड़ दीजिए। उसके लिए रिचार्ज करना पड़ता था अलग से, या तो मैन बैलेंस में से कटता था या फिर रोमिंग फ्री करना पड़ता था। तो मैं उसके दृष्टांत से आपको अगर समझाऊं तो परम धाम से हम इस दूसरे राज्य में आए हैं। दुनिया का नेटवर्क उस समय थ्री जी का हुआ करता था, हमारा नेटवर्क थ्री जी का है। अब यहां पर अगर बैलेंस डालना है राज्य से कनेक्ट होने के लिए, तो बैलेंस मतलब कहीं ना कहीं से तो कमाना पड़ेगा ना। वो कमाना कैसे? सूत काटना। प्रेम और सेवा रूपी सूत काटेंगे तो हमारे सिम कार्ड में वैसे ही रिचार्ज हो जाएगा, उसके बाद हम राज्य से कनेक्ट कर पाएंगे। अब वो प्रेम सेवा कैसे करनी है, कल रात की चर्चा में भी आप में से बहुत सारे सुंदर साथ उपस्थित थे कि प्रेम सेवा के लिए वैसे तो कहने की आवश्यकता नहीं होती है, कहने के बाद तो और ढंग से करना चाहिए ना। वाणी क्या कहती है, मुक्ति सेवा तूने सु कहूं जेतु अंतर आड़ो टाल, अनेक विध सेवा तणी तूने उपज से तत्काल। कि यदि हमारे अंदर का वो पर्दा समाप्त हो जाए कि ये मेरा है ये दूसरे का है, हम क्या कहते हैं, राज्य की सेवा।
है ना। तो ऐसा कहते हुए हम राज्य को अलग बना देते हैं। अब राज्य की सेवा के लिए हम किससे पूछते हैं? राज्य किसके हैं? हाँ जी, राज्य किसके हैं? आपके कि मेरे कि हम सबके? सबके। तो राज्य की सेवा के लिए आप मुझे क्यों पूछते हैं? एक उदाहरण, आप दूसरे को पूछते हैं कि हमारे लायक कुछ सेवा हो तो, ये डायलॉग आप में से किस किस व्यक्ति ने मारा होगा? कौन ऐसा होगा जिसने ऐसा नहीं कहा होगा कि हमारे लायक कोई सेवा हो तो बताना? अच्छा, मान लीजिए कि आप मुझे पूछते हैं कि हमारे लायक कोई सेवा हो तो बताए, लेकिन मुझे कैसे पता कि आप लायक हो कि नहीं हो, और अगर हो तो किसके लायक हो, है ना। एक उदाहरण के लिए कि आपने चूल्हे चौके में सेवा की है, काम किया है पूरे जीवन भर, चूल्हे चौके से बाहर नहीं आई। अब मैं आपने सामने आकर के मुझे कहा कि हमारे लायक कोई सेवा हो तो बताइए, मुझे तो पता नहीं होगा, मैं बोल दूंगा कि ये दो पेज ना टाइपिंग करना है, ये टाइपिंग करके मुझे दे दीजिए, नहीं कर पाएंगे ना। इसका मतलब क्या है कि वो हमें स्वयं सोचने की जरूरत है कि हम ये सेवा कर सकते हैं, और दूसरा कोई व्यक्ति कहे उससे पहले वहां जाएं, उस सेवा को संभालें। कोई दूसरा कहे और करे उसको सेवा नहीं कहते। सोचिए, इस संसार में एक माँ बेटे का संबंध भी होता है ना, उसमें बेटे को भूख लग रही कि नहीं लग रही है माँ को पता होता है। और हमारा प्रियतम अक्षरातीत श्री राज जी का के साथ संबंध तो माँ बेटे के साथ जितना प्रेम होता है उससे भी अनंत गुना प्रेम है। और उसके बाद भी हम पूछते हैं कि कोई सेवा हो तो बताना, और कई तो इतने ढीठ है कि इतना भी नहीं पूछते। लगता है कि नहीं, बस हमें ना कह दें सेवा के लिए, हमारा नंबर ना लग जाए, हमारी बारी ना आ जाए। तो सुंदर साथ यदि जागृति चाहता है, यदि चाहता है कि हमें वापस जल्दी चलना है, तो फिर हम सबको एक दूसरे का साथ दे करके, एक दूसरे के सूत में मदद करके आगे बढ़ने की जरूरत है। यूं समझ लीजिए कि पूरा मिला करके एक फैक्ट्री है, और एक फैक्ट्री का टारगेट है कि इतना कुंतल काटना है। अब किसी की स्पीड अगर कम है तो उसको बोले कि भाई जल्दी करो, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ। जैसे पूज्य स्वामी जी स्वयं तो अपने लिए चितवनी करते ही हैं, स्वयं ध्यान करते ही हैं, स्वयं जागृत अवस्था में है ही, लेकिन हम सबको भी जल्दी जल्दी हाथ काटने के लिए, मतलब ज्यादा से ज्यादा चितवनी में बैठने के लिए, वाणी पढ़ने के लिए, सेवा के लिए, ब्रह्मवाणी के प्रचार प्रसार के लिए करते रहते कि चलो भाई जल्दी हाथ चलाओ, अपने अंदर वो एनर्जी लाओ, ऊर्जा लाओ। तो इस तरह से कोई ब्रह्म सृष्टि ऐसी है जो अपना सूत भी काटती है, दूसरे से भी कतवाती है। कोई ऐसी है जो अपना काट लेती है, दूसरे का उनको कोई इतना ज्यादा मतलब नहीं है। जैसे बीतक में हमने देखा होगा, एक उदाहरण के लिए, मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा हूं, वो भी अच्छा ही है। जैसे मुरलीधर एक सुंदर साथ है, सेवा में उनका इतना ज्यादा कोई योगदान नहीं है दूसरे की, लेकिन हाँ उन्होंने कभी दूसरे के लिए बाधा नहीं बने। वो अपनी जागृति के लिए वो एक टक श्री जी को देख करके चर्चा में बैठे हुए हैं पूरी भावलीनता के साथ में। तो ये, ये भी एक तरह की सेवा है कि आपकी सेवा के लिए किसी और को लगाना नहीं पड़ रहा है, ये भी एक तरह की सेवा है। मतलब आपको जागृत करने के लिए कोई बार-बार छेड़ नहीं रहा है, कोई बार-बार हिलाना नहीं पड़ रहा है, आप अपने आप उठ करके चल रहे, तो ये भी एक तरह की सेवा है। तो कोई ऐसे हैं जो अपना तो कर लेते, दूसरे का नहीं कर पाते, कोई ऐसा है जो अपना भी करते हैं दूसरे का भी करते हैं, और कोई ऐसे हैं जो खुद भी नहीं करते और दूसरे को भी नहीं करने देते। आज हमारे समाज की जो उन्नति नहीं हो पाई है उसका कारण यही है। कड़वा सच है। एक बार क्या हो गया कि एक मछुआरा था, मछुआरा समझते ना, मछली पकड़ने वाला व्यक्ति, तो उसके पास ना दो टोकरियां थी। एक टोकरी में ढक्कन खुला था, एक टोकरी में बंद था। तो बंद ढक्कन में तो उसने मछलियां रख रखी थी, अब वो तो इधर उधर भाग नहीं सकती। जो खुला ढक्कन था उसके अंदर केकड़े रखे हुए थे। केकड़े को क्या कहते हैं गुजराती में? वो क्रैब नहीं होता, ऐसे काटता है। हाँ जी, हाँ जो भी है समझ गए आप, सेम वाला। तो केकड़ा था। किसी व्यक्ति ने पूछा कि इसका ढक्कन क्यों नहीं बंद किया, बाहर नहीं निकलेंगे? कहते कि नहीं, इनकी प्रवृत्ति, इनकी आदत ऐसी है कि ये चाह करके भी बाहर नहीं निकल सकते। बोले क्यों? तो कहते हैं कि एक केकड़ा बाहर निकलना चाहता है तो पीछे वाला उसकी टांग को पकड़ता है और नीचे खींचता है। दूसरा बाहर निकलना चाहता तो जो पहले नीचे गिरा हुआ है वो पहले वाले को नीचे खींचता है। तो हमारे समाज में भी वो कहते हैं ना कि एक तकला भाने ताव में वाला, तो हम खुद का भी नहीं करते, दूसरे का भी नहीं करने देते। कई सुंदर साथ ऐसे हैं जो सेवा में आगे बढ़ना चाहते हैं तो दूसरा कहता है क्या करेगा सेवा करके, क्या होगा ध्यान करके, क्या होगा वाणी पढ़ के। तो इस तरह से दूसरे के ईमान को भी डगमगाने का जो कार्य करते हैं, हमारे समाज की उन्नति इस वजह से नहीं हो पाती। इसलिए हम सबको अब यह ध्यान रखना है कि हम केकड़े वाला काम ना करें, ठीक है। हम स्वयं भी अपने हिस्से का सूत काटें और फिर दूसरे को भी मदद करें कि जल्दी से जल्दी अपना हिस्सा पूरा करके हमारी सूत की फैक्ट्री का जो एक कोटा है, एक जो टारगेट है, वो पूरा करें। उसके बाद सब मिल करके अपने अपने परात्म में जागृत हों। बस इतना ही कहते हुए मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। सब सुंदर साथ मिल करके चौपाई दोहराए। एक लेसी सुहाग सुल्तान का,
एक लेसी सुहाग संतान का,
सोई सुहागिन,
सोई सुहागिन।
सो बाता सिर उठाए के,
सो बाता सिर उठाए के,
करसी बीच सैयन,
करसी बीच सैयन, बीच सैयन।
करसी बीच सैयन। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे।
प्यारे की जय हो।